हाँ नमस्कार प्रिय दर्शकों, अब मैं आगे बोल रहा हूँ। पूर्णगिरी जूनाखेड़ा हनुमान मंदिर बालेसर। मैं एक संस्कारी नागा सन्यासी हूँ और इस समय अनशन पर हूँ। याना तेईस अगस्त 2022 तकरीबन शाम पाँच बजे से अनशन पर हूँ और आज एक सौ इकतीस दिन हुआ है। या ना शासन प्रशासन किसी बड़े अधिकारी ने अब तक विशेष रूप से मेरे से कोई संपर्क नहीं किया और नहीं अनशन खुलाने का कोई प्रयास भी किया। और नॉर्मल कुछ बातें हुई थी लेकिन कोई ख़ास अहमियत नहीं दी गई है। क्यों? क्योंकि प्रकृति के लिए किसी ने कुछ नहीं कहा और मेरा उद्देश्य मेरा जीवन नहीं, प्रकृति के रक्षा के लिए जीवन दाव पर लगवाया था और अभी भी लगा हुआ है। अब आगे क्या होगा ईश्वर जाने क्या होगा। कल ईस्वी सन 2023 आरंभ होने वाली है और एक देश में इस समय आना हमारे नरेंद्र भाई मोदी आना गुजरात के जो और इस समय देश के पीएम प्रधानमंत्री है, उनकी माताश्री का स्वर्गवास हुआ परसों रात्रि को, कल अंतिम संस्कार हुआ। दुखद की घड़ी है, मैं उनके साथ हूँ। और आगे देखिए, मैं तो स्वयं ही संकट से जूझ रहा हूँ और मैं चाहता हूँ प्रकृति की रक्षा हो। या ना मैं एक सच्चा देशभक्त हूँ, प्रकृति प्रेमी हूँ, ईश्वर भक्त हूँ, समाज सेवी हूँ। मानवता क्या होती है कोई हमसे सोनी नहीं है, लेकिन इन पशु पक्षियों के जीवन के लिए मैंने अपना जीवन दाव पर लगवाया था। हमारे मारवाड़ी भाषा में कुदरत बोलते हैं, छोटा शब्द है लेकिन प्रकृति बड़ा शब्द है। या ना इन जीव जंतुओं की रक्षा के लिए अब हम पक्षियों की गणना आरंभ कर रहे हैं। इकतीस दिसंबर से हमेशा गणना करते हैं। इस साल सौभाग्य है चार मोरनियों ने बसा दिया है। एक के पांच थे लेकिन एक लापता है, चार है और एक दो के तीन तीन है, तो ऐसे मिला के दस, एक के दो है। याना चार मोरनी बारह बसा नए मोर पैदा हुए हैं। यानी इस समय बारह ही हमारे नज़र में आए हैं। तेरह थे, एक कम हो गया और आठ मोरनियों इस समय घूम रही है और आठ भी नर स्पष्ट दिखाई देते हैं। लेकिन ये अट्ठाईस की संख्या फिलहाल मिली है, अभी खोज रहे हैं, पूरा गणना नहीं हो पाई है। आगे क्या चार पाँच दिन में होती है। हम जो भी कहते हैं ईमानदारी से कहते हैं। कबूतरों की संख्या में कमी आई है, कमेड़ियों की संख्या में कमी आई है, चिड़ियाओं में कमी आई है। या ना आज से तकरीबन 140 दिन पहले सब कुछ ठीक था और या ना ठीक ढंग से याद नहीं है, सत्ताईस जुलाई थी। सत्ताईस जुलाई को हमने बत्तीस किलो अनाज डाला, या ना बारह किलो एक बार, दस दस किलो दो बार, बत्तीस किलो सिर्फ एक किलो सूण बसा, या ना इकतीस किलो एक दिन में पक्षी सूण कर सकते हैं। तो बताइए अब पक्षियों की संख्या कितनी होगी, इकतीस किलो एक दिन में। और इसके बाद में कमी आई है। अब सर्द रुत है, पक्षियों के आने की रुत है, लेकिन फिलहाल कोटा पंद्रह बीस का ही नहीं रहा है, या ना पक्षियों में कमी आई है। हम चाहते हैं ये उजड़ी हुई प्रकृति वापस स्थापित हो और सभी कार्य प्रकृति के अनुकूल हो। या ना प्रकृति को उजाड़ कर मानव क्या चाहता है, या ना अपने विनाश को निमंत्रण दे रहे हैं। पहला अधिकार प्रकृति का है, यानी हम भी तो प्रकृति में जन्मे हुए, ये जीव जंतु भी तो प्रकृति का ही हिस्सा है और हम तो बनाए हुए भवन में रहते हैं, इनका तो घर ही बस प्रकृति में है, पेड़ पौधों पर विश्राम करते हैं, बसा देने पर ये घोंसला बनाते हैं, बाकी समय बिना घोंसला बनाए रहते हैं, प्रकृति में जीते हैं, सर्दी गर्मी बारिश सब कुछ सहते हैं। या ना ये मानव दूर दराज तक जा सकता है, लेकिन ये हमारे निकट आने सही है। दूर दराज तक जाने से वहाँ की प्रकृति हरी भरी होगी, यहाँ की तो उजड़ेगी। तो हमें हमारे आसपास प्रकृति है, उनकी रक्षा ज़रूरी है। और मैंने तो अपना जीवन ही दाव पर लगवाया था, लेकिन किसी ने आज दिन तक या ना एक तरह का मेरा निजी मान लिया गया व्रत, या ना निजी व्रत मान लिया गया और किसी ने विशेष रूप से ध्यान नहीं दिया। और हम सब की जिम्मेवारी है प्रकृति की रक्षा के लिए। पिछले कई वर्षों से या ना मैं प्रकृति के लिए ही करता हूँ, या ना लगभग तीस साल हो गई है और साल दर साल पक्षियों की संख्या बढ़ी, लेकिन दो हज़ार छह में एक पास में कुछ ढोसा बनाया गया और पक्षियों की संख्या तेज़ी से घटी, लेकिन हमने उजड़ी हुई प्रकृति को वापस संभाला और धीरे धीरे संख्या बढ़ाई। अब कई साल करीबन बाईस सौ तेईस सौ के पास पक्षी थे। अब हम गणना कर रहे हैं, पाँच दिन में गणना करके आगे की बात बताएंगे क्या पक्षी कितने हैं। मोरों की संख्या संख्या फिलहाल तीस के आसपास मिली है, पहले चौवन थी। और एक तीतर और खरगोश, इनकी हम गणना नहीं बताते या ना इनकी कितनी संख्या है ये सार्वजनिक नहीं की जाती है। बाकी अन्य अठारह प्रकार के या ना छोटे बड़े सब जीवों की या प्रकृति के लिए छोटा क्या और बड़ा क्या, मानव पशुओं में भी होता ही है छोटा बड़ा, लेकिन जीव तो वही होता है। प्राणी मात्र की रक्षा होनी चाहिए। और मैं तो मानव देह होते हुए इन पशु पक्षियों के लिए, और यहाँ तक कि आप मेरी दिनचर्या जानेंगे तो एक दो घंटों में पता नहीं चल सकता है ना। कुछ समय तक आप साथ में रहिए पता चलेगा प्रकृति के लिए क्या किया जाता है। सुबह से शाम तक, शाम से सुबह तक प्रकृति की किस तरह रक्षा होती है वो आप देखें। मैं तो इन जीव जंतुओं से बातचीत करता हूँ और ये मेरी आवाज़ भी पहचानते हैं, जंगली होते हुए भी मेरे पास आ जाते हैं। और अब बार शायद वीडियो लिया गया या ना पक्षियों का, मेरे पास सुन करते हुए, और भी पक्षी हैं बिल्कुल मेरे निकट आ जाते हैं, अन्य से शायद डरे लेकिन मेरे पास आ जाते हैं। हमारे पास में कुछ नील गायें हैं लेकिन हमसे नहीं डरती है, कोई दूसरा आता डरती है, हमारे पास आ जाती है। यानी सरासर प्राणियों की रक्षा ज़रूरी है। और मैं एक मानव देहधारी हूँ, यानी बिना आहार का यह पिचासी परसेंट नहीं के बराबर और पंद्रह परसेंट आहार पर जीवन जिया और तेज़ी से वजन घटा, यानी प्रतिदिन दो सौ ग्राम वजन घटना यानी स्वास्थ्य के लिए बहुत ही हानिकारक है, यानी जीवन खतरे में हो जाता है। तेज़ी से वजन गिरा और मैंने सत्तावनवें दिन वजन करवाया, ग्यारह किलो चार सौ ग्राम कम हुआ। अस्सीवें दिन करवाया सोलह किलो कम, नब्बे दिन सत्रह किलो, सौ दिन अठारह किलो। और इस समय मुझे ज्ञात नहीं है, करवाया नहीं पिछले तीस दिन से, आगे जो भी होगा बताऊंगा। लेकिन जिस तरह ये हास्य हुआ है मेरे साथ, यानी एक सन्यासी होते हुए हाशिए पर लिया गया, ये ठीक नहीं किया है। चाहे शासन हो, चाहे प्रशासन हो, चाहे बड़े अधिकारी हो, ऐसी खिलवाड़ मानव के साथ आप क्या बनाना चाहते हैं? यानी एक मानव का जीवन खतरे में डाल के दूसरे का इलाज चाहते हैं। हो सकता है इस समय क्या हो रहा है वो तो देखिए, या ना भविष्य भविष्य के गर्भ में इस समय क्या हो रहा है वो तो देखिए। क्या आपने सुध ली है? क्या आपने पूछा है हमारा जीवन किस तरह चलता है? या ना इतने जीव जंतुओं को भी मैं संभालता हूँ और मेरे जीवन को भी संभालता हूँ। दूसरा होता, दूसरा कोई होता, घबराहट होती, देह खतरे में पड़ जाती या आत्महत्या कर देता, कोई ऐसा गैर कानूनी काम भी कर सकता था या कानून अपने हाथ में ले लेता था। लेकिन मैंने कितना सहम बरता, कितना सहम बरता, लेकिन प्रशासन ने मेरे सहम का हाशिए उड़ाया, हाशिए उड़ाया और यहाँ तक कि एनओसी तक तक नहीं दीनी स्वास्थ्य स्वास्थ्य जांच की। एक सौ इकतीस दिन गुजर गए हैं। ये मेरे साथ खिलवाड़ नहीं तो क्या है? इस देश में लोकतंत्र है, महात्मा गांधी के फोटो लगे हुए, ऊपर तराजू लगा हुआ है, या ना ये गांधी का देश है जो राम राज्य की कल्पना की गई थी और कुत्ते की भी सुनवाई हो रही थी। और मौजूदा शासन ने क्या किया, मेरे मानव जीवन को भी खतरे में डाला। ये खिलवाड़ ठीक नहीं किया है। या ना आगे आपकी सोच है, मैं क्या कहूँ। या ना नई साल के लिए मुझे कोई बधाई ना दे, मैं सबको बधाई और धन्यवाद देता हूँ। आपके लिए।
नई साल सुमंगल में हो, खुशी में हो। मेरे जैसे दिनचर्या है मेरा भाग्य। धन्यवाद।